नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं CNN NEWS. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबर से। इंदौर में भी डेंगू का कहर बढ़ता ही जा रहा है। 21 नए मरीजों की पुष्टि के बाद शहर में डेंगू संक्रमितों का आंकड़ा 1000 के पार पहुंच चुका है। 21 नए मरीजों में 100 बच्चे भी शामिल हैं। मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में शुक्रवार को 10 बच्चों समेत डेंगू के 21 नए मामले सामने आने के बाद यहां डेंगू के मरीजों की कुल संख्या 1000 के पार पहुंच गई है। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बी एस सेतिया ने कहा कि डेंगू के मरीजों की संख्या में वृद्धि लोगों के घरों के आसपास जल जमाव की वजह से है। लोगों को अपने आसपास पानी जमा नहीं होने देना चाहिए, जिसमें डेंगू के लार्वा पनपते हैं। अब तक एक हजार लोग डेंगू के शिकार हो चुके हैं। आज भी 21 नए मामले सामने आए हैं, जिनमें 10 बच्चे हैं। वर्तमान में जिले में डेंगू के 28 सक्रिय मामले हैं, जिनमें से 15 का अस्पतालों में इलाज चल रहा है। इस बीच विशेषज्ञों ने शुक्रवार को कहा कि डेंगू गर्भवती महिलाओं को गैर संक्रमित गर्भवती महिलाओं की तुलना में प्रतिकूल गर्भावस्था का शिकार बनाता है। स्त्री रोग विशेषज्ञों ने कहा कि अगर गर्भवती महिलाएं डेंगू से संक्रमित हो जाती हैं तो संभावना है कि भ्रूण विकास प्रतिबंध से पीड़ित हो सकता है और उसका वजन कम हो सकता है। डेंगू वायरस मनुष्यों में बुखार और गंभीर रक्तस्रावी लक्षणों का कारण बनता है। डेंगू वायरस रोटाइप टू अधिक घातक है। रोग एडीज इजिप्टी मच्छर के काटने से फैलता है और यह खतरनाक है क्योंकि संक्रमित मां से यह भ्रूण को संक्रमित कर सकते हैं। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी प्रमुख खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए CNN NEWS.